UPSC extra attempt case यानी कि जो सिविल सर्विस का जो मेंस का एग्जाम है, उसमें जो लोग कोरोना के चलते मेंस एग्जाम में अपियर नहीं हो पाए थे, उनको एक्स्ट्रा अटेम्प्ट दिए जाने से संबंधित एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। Arijit Shukla versus Union of India के नाम से ये है और इसमें आज सुनवाई होनी थी। सुनवाई जब सुबह जब मैटर आया तो ये हुआ कि दो बजे इसमें सुनवाई होगी, लेकिन बाद में दो बजे भी जो गवर्नमेंट काउंसिल था, जो एएसजी हैं, वो कहीं दूसरे मैटर में एंगेज थी, तो इसलिए उसे अर्जन कर दिया गया कल तक के लिए, यानी कि 31 मार्च को फिर से इस केस को सुना जाएगा। दूसरी खबर इसमें यह है कि डीओपीटी के द्वारा इस मामले में एफिडेविट फाइल किया गया है और उसमें उन्होंने एक्स्ट्रा अटेम्प्ट को अपोज किया है, यानी कि उनका यह कहना है कि एक्स्ट्रा अटेम्प्ट नहीं दिया जा सकता, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा अटेम्प्ट सीएसई मेन में दिया जाएगा तो फिर दूसरे जो एग्जाम यूपीएससी कंडक्ट करती है उसमें भी इसी तरह की डिमांड होगी। और उसमें इसके अलावा एक बात ये भी की गई है, जैसे हाई कोर्ट में कहीं पे जो है सीए के एग्जाम में एक्स्ट्रा अटेम्प्ट दिए जाने की मांग थी, इसी तरह का केस था, तो वो हाई कोर्ट ने रिजेक्ट किया था, तो उस तरह की भी बात की गई है। लेकिन इसमें मेन बात यही आई है कि डीओपीटी सीधे सीधे इसमें अपोज कर रही है, मना कर रही है। बाकी कल इस मामले में सुनवाई होगी, जस्टिस खानविलकर की बेंच इस मामले को सुनेगी। इकतीस मार्च को ये मामला फिर से सुना जाएगा।